कैसे हैं आप दोस्तों मैं हूँ कबीर दोस्तों मोटो जी 34 4GP RAM और 128GB storage का प्राइज है 11,000 रुपे और Redmi 12 4GP RAM और 128GB storage का प्राइज है 9,000 रुपे दोनों फोनों में दोस्तों 15,000 रुपे का फर्क है और मैं आपको इन दोनों मैं compare करके बताऊओँगा कौन सा जादा अच्छा है कौन सा हमें लेना चाहिए कौन सा हमें लेना चाहिए कौन सा हमें नहीं लेना चाहिए में चले एंबॉक्स करते हैं मोटो का बॉक्स सबसे पहले यहां रखा मिलता हमें फोन काफी अच्छी से पैकिंग में रैप्ट है ब्लू कलेर में मंगाया है डेटेल लुक बाद में देखेंगे यहां रखे मिलते हैं फिर हमें यूजर मैनूल पढ़ने के लिए यह भी काफ अच्छा से कॉलिटी के अंदर नीचे की साइट दोस्तों लिखे में इनके कुछ एमपियर यहां पे इनके वार्ट्स और एमपियर वगरा सब डीटील में लिखे में दोस्तों बिल्ड कॉलिटी बहुत सब्सक्राइब की फिर मिलती है केबल ब्लैक कलर की एक केबल है आलागावा सिमजेक्टर टूल कुछ यूजर मैनूल पढ़ने के लिए और एक मिलता है दोस्तों वाइट कर का कवर ट्रांसपेरेंट से लुक में दोस्तों कवर इसके साथ फ्री आ रहा है जबकि मोटो के साथ कवर नहीं आता था नीचे कैपिंग वगरा भी दी गई यह पानी वगरा से भी सेफ रहे उसके बाद दोस्तों रखा मिलता हमें कि यह एड़ाप्टर वाइट कर का यह एड़ाप्टर है नीचे की तरफ एंपियर लिखे हुए यह 22.5 वाट लिखा हुआ है और क्वालिटी वगरा दोस्तों काफी सही है से एड़ाप्टर 18 वाट की द थीनिंग पीछी के बात करें दोनों फोनों के अंदर हमें पीछे काफी अच्छा सा डिजैन मिलता है बलु कलर काjänे दोस्तों मोटो के अंदर और 爵ाइड कार कर दिजैन हमें आakes हमेहारा में रैडंई मी के बैक पर धोस्तों गलास दिया गया घ्लास के प्र्रेक्शन मिलत है हमें मोटو के डिजाइन में मोटो के अंदर अगर आप ग्रीन कलर लेंगे तो आपको वैगन लेडर फिनीश मिलेगा और रहाल दोस्तों पीछे दोनों की डिजाइनिंग काफी साहिए इसक्रैचित वगरे आने के चांसे दोनों फोनों में काफी कम है रैडमी के बैक पे तीन कैमरे हैं दोस्तों और फ्लैश लाइड भी बड़े अलक सी तरीके से दी गई है जबके मोटो के डिजाइन में दो कैमरे ही मिलते हैं बैक पे हमें दोस्तो इन दोनों की डिजाइनिंग वगरा काफी अच्छी है आपको इन दोनों से किसकी डिजाइनिंग ज़ाद अच्छी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा या तो रेडमी की जिसके पीछे गिलास है या मोटो की जिसके पीछे प्लास्टर की है वैसे तो दोनों की डिजाइनिंग काफी अच्छी है उमीद आपको दोनों की डिजाइनिंग अच्छी लगी होगी चले ओन कर लेते हम अपना फून और देख लेते हम पून और देख लेते हैं कुछ इनके इंटरली फीचर दोस्तो प्रोसेसर की बात करें Snapdragon 695 6NM पर प्रोसेसर मिलेगा हमें मोटो के अंदर और MediaTek का Helio G88 प्रोसेसर है रेडमी के फून में ये 12NM पर है दोस्तों प्रोसेसर की स्पीड वगरा तो वैसे मोटो में ज़ाद अच्छी है मोटो का फून अन भी जल्दी हो गया प्राक्टिकली एक बर यूस करके देख लिए किसकी स्पीड ज़ादा बड़ी है मोटो का फून दोस्तों काफी स्मूध है मुझे चलाने में ऐसा कहीं नहीं लगा कि हैंग वगरा हो रहा है और रेडमी का फून भी हमारा ओन हो गया दोनम यूस करने में काफी सही है कोई ज़ाधा लगिंग्या हैंगिंग दिखनी रही आन होने के बाद एक चोटा सा स्पीड टेस्ट करके देख लेते कि दोनम से ज़ाधा फॉस्ट कौन सा है सबसे पहले दोस्तों उपन कर लेते हैं फून का डाइलर यह बहुत important चीज है यहाँ पर Moto के अंदर जल्दी खुल गया और Redmi के अंदर काफी सा टाइम लगा कि इसको खुलने में Message भी दोस्तो Moto के अंदर जल्दी उपन हो गया और Redmi में टाइम लगा Chrome मी दोस्तों उपन कर लेते हैं यहां motor के अंदर जल्दी खूल गया और redmi में यां भी fail हो गया उसके माभा शैटिंग्स भी खूल के देखते है यह तो motor में बहुत ही fast खूल गया और redmi में सब्सऽदा time setting खूलने में लगा play store अगर अब चेक कर लेते एक बर खुल के इसकी क्या स्पीड है ये दोस्तो मोटो के अंदर जल्दी खुल गया और रेडमी में टाइम लगा के लिए कट तो कट यहां पर रिजल्ट्स है कि मोटो का फून ज़्यादा फॉस्ट है रेडमी से ये 6GB RAM में कनवर्ट हुआ हुआ है इस वकट रेडमी का फून सेटिक में जाके हम इसके अंदर RAMP और बढ़ा सकते है 8GB दोस्तो मैक्सिमम RAMP हो सकती है 128GB स्टोरेज है दोनों फूनों के अंदर मोटो के फून के अंदर दोस्तो 13GB काट के दी गई है और रेडमी के फून के अंदर 21GB काट के दी गई है 128GB में से तो ज़्यादा स्टोरेज हमें यूस करने के लिए मिलती है मोटो के फून के अंदर ये एक बड़ी एडवांटेज है मोटोरोला के अंदर दोस्तो सॉफ्टियर की बात करें तो रेडमी के अंदर डिस्प्ले मिलेगी हमें IPS LCD 6.8 इंच की और मोटो के अंदर मिलेगी IPS LCD 6.5 इंच की ये दोनों के डिस्प्ले डिजाइन है दोनों फूनों के दोस्तो बेजल वगएरा काफी कम दिये हैं और यूस कने के लिए डिस्प्ले जादा मिलती है और दोनों के डिस्प्ले में पंच होल का डिजाइन मिलता है तो लेटास डिजाइन तो दोनों ही फूनों के अंदर है brightness वगएरा के बात करना तो यहाँ पर हमें Redmi के ब्रायटनेस जादा मिलती है क्योंकि Redmi के अंदर PPI जादा है 396 और Moto में 270 रिफ्रेशरेट की बात करें तो दोस्तो 120 हर्स का रिफ्रेशरेट है Moto में और 90 हर्स का रिफ्रेशरेट है Redmi के अंदर ये बहुत बड़ा फर्क मिलता है रिफ्रेशरेट जादा अच्छा Moto के फोन के अंदर है जिसके फोन यूस करने में काफी स्मूध है दोस्तो बेटर की बात करें तो 5000 हमेज बेटरी है दोनों फोनों में और 5G है Moto का फोन और 4G है Redmi वाला फोन तो यहां पर एक बहुत बड़ा टिकनोलजी का भी फर्क मिलता है हमें तो Redmi का फोन काफी outdated हो गया इनके वेट की बात करें तो 106 ग्राम का वेट है Moto का और 199 ग्राम का वेट है Redmi का रेडमी का फोन थोड़ा बारी है फिजिकली बाडी की बात करें तो दोनों फोनों में नीचे की तरफ टाइप सी पोर्ट है स्पीकर है मोटो के अंदर 3.5 mm का जैक दिया हुए नीचे की तरफ और Redmi में उपर की तरफ 3.5 mm का जैक दिया हुए Redmi के अंदर IR remote control मिलता है और मोटो में noise cancellation mic मिलता है साइट के तरफ दोस्तों दोनों फोनों वॉल्म कंट्रोल कीज और फिंगपिन सेंसर है लेफ साइट पे या मिलता हमें SIM लगाने का स्पेस इन दोनों की SIM ट्र है ये दोस्तों दो SIM के साथ एक memory card हम दोनों ही फोनों में नहीं लगा सकते ये दोनों ही फोन हाइब्रेड है दोस्तों camera की बात करें दोनों ही फोनों के camera काफी अच्छे है पीछे की तरफ दोस्तों motor में हमें दो camera मिलते है main camera इसका 50 megapixel है second camera 2 megapixel का macro camera है और selfie camera की बात करें तो दोस्तों वो तो बहुत ही ज़ादा है 16 megapixel का selfie camera Redmi के अंदर पीछे की तरफ तीन camera मिलते हैं 50 megapixel का main camera 8 megapixel का ultra wide angle camera और 2 megapixel का macro camera flashlight के साथ front camera हमें 8 megapixel का मिलता है Redmi के अंदर तो Redmi के अंदर थोड़ सा megapixel कम है reality में देखते हैं किसका camera ज़ादा अच्छा है ये दोस्तों दोनों के camera है और इनकी नीचे दिये वे हैं यहाँ पे कुछ मोड्स दोनों फोनों के अंदर वीडियो मोड, फोटो मोड ये तो common मिलेगा और portrait मोड भी common मिलेगा उसके लावा night मोड 50 megapixel का एक additional मोड दिया है में Redmi के फोन के अंदर और मोर के अंदर यहाँ पे मोडो में काफी सारे options खुल किया जाते है Redmi के अंदर यहाँ पे options थोड़े से कम दिये गए मोडो के compare में modes वगएर जो हैं दोस्तों हमारे motorola वाले फोन में ज़्यादा दिये गए इससे camera और इन हैंस हो जाता है दोस्तों इनके जूम की बात करें तो 8X जूम है मोडो के फोन के अंदर और 10X जूम दिया गया हमें Redmi के फोन के अंदर जूम यहाँ पे Redmi में ज़्यादा मिलता हमें दोस्तो पिच्चर क्वालिटी है जूम करने के बाद दोनों फोनों की कहीं भी मुझे ऐसा लगा नहीं कि पिक्सल्स फट रहा है जूम करने के बाद काफी क्लियर से पिच्चर है यह दोस्तो दोनों फोनों से ली गई फोटोज है आप देखके बताँ आपको ज़्यादा क्लियर किसकी लग रही है वैसे मुझे तो यहाँ पर मुट्रोला की पिच्चर कॉलिटी ज़दा अच्छी लगी और कैमरे के अंदर मोड्स वग beef अधर मुट्रोला के अंदर ज़दा मुलेंगे अगर आपको एक कैमरा फोन चीए तो मोटो का फोन ज़दा है RID Доस्टों दोस्तो अवरूल सारी फीचर्स की बात करें तो मोटो के अंदर हमें यहाँ पर रिफ्रेश्ट जाद अच्छा मिला है डिस्प्ले का फास्ट चार्जर मिला है बीस वाट का उसके अलावा दोस्तो स्टॉक अंडरोइड मिला है तो यूस करने के लिए स्टोरिज भी जादा सबसे बड़ा फार्क दोस्तो यह है कि यह 5G फोन है मोटो का और रेडमी का एक 4G फोन है कैमरा बगार भी मोटो का जादा अच्छा मिला हमें दोस्तो सारे फीचर्ज में कमपेर करने के बात मैं आपको कहूंगा आप मोटो का फोन ले क्योंकि प्राइस में कोई ज़्यादा बड़ा फर्क नहीं है सिर्फ 1500 रुपे का फर्क है आपको इन दोनों से कौन सा फोन जादा अच्छा लगा मुझे कमिट करके जरूर बताईएगा दोस्तों वीडियो अच्छे लगी हो तो एक लाइक जरूर कीजिएगा मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में अगली अन्बॉकसिंग या कमपेरिजन के साथ